हमारा पहला टॉपिक था eCommerce और eCommerce में हम लोगों ने ये देखा था कि eCommerce क्या होती है। तो जब भी आप अपने बिज़नेस को, बिज़नेस की कोई भी एक्टिविटी आप परफॉर्म करेंगे तो <clears throat> अगर आप इलेक्ट्रॉनिकली बिज़नेस की एक्टिविटीज़ को परफॉर्म करते हैं तो आपका बिज़नेस एक ई बिज़नेस होगा, लेकिन वो फुली ऑटोमेटेड नहीं समझा जाएगा। <clears throat> इसकी मिसालें आप कंप्यूटर रिलेटेड किसी भी किसी भी टास्क को आप परफॉर्म करने के लिए फ़र्ज़ करें कि जैसे पहले आप फॉर्म ही को बनाते थे कंप्यूटर टाइपराइटर के ऊपर, तो बाद में आपने वही फॉर्म ही डेवलप करना करना शुरू कर दिया कंप्यूटर के ऊपर, तो वो आपका एक तरह से जो आपका बिजनेस है वो वाला बिजनेस समझा जाएगा कि ये ई बिजनेस है जिसमें आप इलेक्ट्रॉनिकल इलेक्ट्रॉनिक मीन्स को यूज़ करते हुए आप अपना बिजनेस चला रहे हैं। दूसरा जो हमारा है, जो हमारा मेन टॉपिक है वो है eCommerce. और eCommerce का डेफिनेशन ये है कि जब भी आप ओवर द इंटरनेट कोई चीज़ खरीदो फरोख्त करते हैं तो आप एक्चुअली eCommerce एक्टिविटी में इन्वॉल्व हैं। <clears throat> ये वॉल्यूम मेरा वैसे काफ़ी करीब से बोल रहा हूँ, मैं दोबारा बात कर देता हूँ। तो जब आप इंटरनेट पे कोई भी खरीदो फरोख्त करते हैं तो वो आपका eCommerce है। उसमें जो आपका एक शॉपिंग रूटीन होता है जो कि आपका कन्वेंशनल कन्वेंशनल आपकी शॉपिंग में भी होता है कि अगर आप किसी मार्ट में जाएं तो आपके पास उनकी सारी कैटलॉग शेल्फ में डिस्प्ले होती हैं, उनकी आइटम्स आपके सामने। आप एक फिजिकल कार्ट उठाते हैं, बास्केट उठाते हैं, उसको अपने साथ साथ लेके चलते हैं और जो आइटम आपको चाहिए आप उठा के कार्ट में डाल लेते हैं। और उसके बाद कार्ट में डाल के जब आप अपनी शॉपिंग से मुतमईन हो जाते हैं तो फिर आप कैश काउंटर पर जाके बिल पेमेंट करके आप वो सामान घर लेके आ जाते हैं। जब eCommerce करेंगे तो उसमें ये सारी की सारी जो शॉपिंग रूटीन है इसको आप इंटरनेट पे लेके आते हैं या ब्राउजिंग करके, सॉरी भाई, इंटरनेट पे ले आते हैं कि यही सारी की सारी जो एक्टिविटी है वो इंटरनेट पे परफॉर्म हो जाए। और जब आप ये एक्टिविटी एनेबल करते हैं इंटरनेट पे परफॉर्म करने का, तो जिस मीडियम को आप परफॉर्म करते हैं, जिस मीडियम को आप अनेबल करते हैं कि जिस मीडियम के थ्रू ये सारी रूटीन परफॉर्म हो, उसको हम लोग eCommerce प्लेटफॉर्म कहते हैं, या आप उसको अगर जनरल Term में बात करें तो उसको वेबसाइट कह लें। तो आपने eCommerce एक्टिविटी को जिस वेबसाइट पे या जिस मीडियम पे लेके आए उसको हम लोगों ने eCommerce प्लेटफॉर्म कहा। eCommerce प्लेटफॉर्म में हम लोगों ने दो मेजर इकसाम देखी थी। दो मेजर इकसाम में एक थी सेल्फ होस्टेड और होस्टेड या क्लाउड कह लें आप, और दूसरी हम लोगों ने देखी थी MarketPlace. सेल्फ होस्टेड और क्लाउड में हम लोगों ने डिफरेंस समझा था कि सेल्फ होस्टेड में आप उसको डोमेन उसकी अरेंज करते हैं, आप उसकी कोडिंग के मामला देखते हैं, आप देखते हैं कि जो कोडिंग उसकी होगी, वेबसाइट बनेगी वो किस प्लेटफॉर्म में बनेगी, ये वर्डप्रेस में होगी, मैजेंटो में होगी, प्रेस्टा में होगी, या फिर वो आप कस्टम वेबसाइट बनवाएंगे।
और दूसरा हमने जो देखा था वो था होस्टेड, और होस्टेड में ये था कि आपको सारे का सारा कोड मिल जाता है और आपको एक ग्राफिकल वेब एडिटर मिल जाता है, थीम एडिटर मिल जाता है, आप उसको यूज़ करते हुए अपना अपना स्टोर या अपनी वेबसाइट सेटअप कर लेते हैं। तो जहां आपको कोडिंग की और होस्टिंग की टेंशन नहीं लेनी पड़ेगी, वो आपका होस्टेड सोल्यूशन होगा, और जहां आपको ये सारे काम टोटल खुद करने पड़ेंगे वो आपका सेल्फ होस्टेड हो जाएगा। इसके बाद हमारे पास एक थर्ड थर्ड सेकंड एग्जांपल थी, वो थी MarketPlace की। MarketPlace ये था कि MarketPlace में ना तो आपको वेबसाइट डोमेन करना पड़ेगी, ना ही आपको डिज़ाइन कुछ करना पड़ेगा। वेबसाइट अपना ये समझें कि आप जैसे आप को वर्किंग स्पेस होती हैं, शेयर्ड वर्क स्पेस होती हैं, उसमें टेबल लगे होते हैं और आप बस जाते हैं और टेबल पे बैठ के अपना काम करते हैं। इसी तरह MarketPlace में भी आप एग्जांपल ले लें, जैसे हमारे पास उसकी एग्जांपल है Amazon की, तो Amazon में आपके पास वहाँ पे थीम, एक प्री डिफाइंड थीम उन्होंने बना के रखा हुआ है। उस थीम के ऊपर आप आप जाते हैं, आपको एक बैक एंड कंट्रोल पैनल मिल जाता है आपको, जिसको हम लोग सेलर सेंट्रल कहते हैं, और बैक एंड कंट्रोल पैनल पे जाके आप अपनी प्रोडक्ट ऐड कर देते हैं। तो फिर जो डिज़ाइन Amazon ने बना के रखा हुआ है उसी डिज़ाइन में आपकी प्रोडक्ट जो है वो रिस्पेक्टिव सेक्शन में आ जाती है। जैसे यहाँ पे आप देखें तो ये डिज़ाइन, ये बंदा जो जो ये जो आपको नज़र आ रहा है टेबल और ये पिक्चर नज़र आ रही है, तो ये जो टेबल और पिक्चर नज़र आ रही है ये ये किस उसने डिज़ाइन नहीं किया, उसने ये सारे का सारा डिज़ाइन का जितनी भी टेंशन थी इसको कैसे अरेंज करना है वो Amazon ने अरेंज किया। ये जो डोमेन है यहाँ पे, ये डोमेन भी Amazon इसको मैनेज कर रहा है, डोमेन का एसएसएल भी Amazon देख रहा है, इसकी कोडिंग को सिक्योर करना है वो भी Amazon देख रहा है, इस अच्छा यहाँ पे रिकमेंडेड वर्ड शो करना है वो भी Amazon देख रहा है, बैकग्राउंड पे कलर ग्रे होगा, यहाँ पे ये बैनर होगा, ये सारे का सारा डिसीजन जो है वो Amazon ले रहा है, ठीक है जी। और वो कौन सी प्रोडक्ट कहाँ शो करनी है, ये सारे के सारे डिसीजन Amazon Amazon ले रहा है आपको। आप सिर्फ जाते हैं प्रोडक्ट ऐड करते हैं और वहाँ पे आप जाके जब आप फॉर फॉर इंस्टेंस किसी प्रोडक्ट डिटेल पेज को आप खोलें तो आपको बस जो कंट्रोल पैनल मिलता है आप उस प्रोडक्ट को जाते हैं और आप सिर्फ चंद गिनी चुनी इंफॉर्मेशन डालते हैं और आपकी जो वेबसाइट है, सॉरी आपकी जो प्रोडक्ट है वो ऑनलाइन हो जाती है। फॉर इंस्टेंस मैं यहाँ पे हाईलाइट करता हूँ, आप पहले इमेज का बताते हैं, उसको एक इमेज दे देते हैं, कम से कम मेन इमेज एक होगा आपका, फिर आप उसे लिस्टिंग का टाइटल दे देते हैं और उसके बाद आप यहाँ पे इसको स्क्रॉल स्क्रॉल डाउन करते हैं, स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे आप बुलेट पॉइंट्स देते हैं, ये आपके बुलेट पॉइंट्स हैं पाँच, one two three four five bullet points हो गए आपके, आप वो देते हैं। उसके बाद आप यहाँ से इसको और कुछ नहीं आप कर रहे हैं, आपको एक ख, कुछ खाना खाने से बना के टेक्स्ट बॉक्स जिनको कहते हैं हम लोग टेक्निकली, ये इमेज आप दे रहे हैं, आप इमेज की जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है वो बता रहे हैं, फिर आपको वो ब्लॉक्स दे देते हैं। आप एक ब्लॉक में जाके प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन लिख देते हैं, आप एक ब्लॉक में जाके डायमेंशन लिखते हैं, आइटम वेट लिखते हैं, मैन्युफैक्चरर लिखते हैं, ASIN आपको वो ऑटोमेटिकली असाइन करेंगे और मॉडल नंबर लिख के फिर कस्टमर रिव्यू वगैरह ये सारे Amazon पॉपुलेट कर देता है आपके लिए। और उसके बाद आपकी वेबसाइट, आपकी जो प्रोडक्ट है वो रेडी टू सेल है। आपने ना तो डोमेन ली, ना आपने डिज़ाइन बनाया, ना ही आपने इसकी सिक्योरिटी वगैरह के या स्पीड वगैरह के मामला देखे, ना ही आपने यूज़र एक्सपीरियंस के ऊपर कोई काम किया। ये सारे का सारा Amazon ने आपके लिए कर लिया। MarketPlace में यही होता है। आप Amazon पे जाएं, आप ईबे पे जाएं, आप मरकरी पे जाएं, आप मरकरी कह रहा हूँ सॉरी, पोस्टमार्क पे जाएं, आप बोनेंजा पे चले जाएं, आप जहाँ पे भी जाएंगे आपको हर MarketPlace में उसका डिज़ाइन जो है वो जितने भी सारे कोडिंग रेलिवेंट या उसके जो यू इसको कहते हैं यूएक्स ग्राफिकल यूज़र जो इंटरफेस है, उसके सारे के सारे जितने भी डिसीजन है या वो सारे के सारे जितने भी मामलात है वो वो कंपनी करती है उसको। तो MarketPlace में हम लोगों ने साथ ये भी देखा था कि MarketPlace क्यों बेहतर है। MarketPlace बेहतर ये है कि आपको ट्रैफिक लेके आना पड़ती है। आपको एक तो ट्रैफिक लेके आएंगे आप, फिर ट्रैफिक अगर फ़र्ज़ करें आपके पास आ भी जाए तो उस ट्रैफिक पे फिर उस अगर फ़र्ज़ करें कोई बंदा आपकी वेबसाइट पे आया है और आप अगर उसका वो उसको आप पर कॉन्फिडेंस नहीं है तो वो आपसे ख़रीदारी नहीं करेगा। तो आप एक eCommerce स्टोर सेटअप तो करते हैं और eCommerce स्टोर सेटअप करके फिर आपका जो नेक्स्ट टारगेट होता है वो ये होता है कि आप ट्रैफिक लेके आएँ, आप लोगों को बताएं कि ये मेरा मेरा मैं एक चीज़ सेल कर रहा हूँ तो आप मेरी साइट से आके ख़रीदें। तो वो लोगों को कैसे बताएंगे? अगर तो आप MarketPlace में हैं तो फिर MarketPlace में ये काम आपको नहीं करना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी बायर मौजूद है। अगर वो एक स्टैब्लिश्ड MarketPlace है लाइक Amazon, तो Amazon की एक रिप्यूट है और Amazon पे सेल बायर जो है वो ऑलरेडी मौजूद है। तो जब बायर ऑलरेडी मौजूद है तो वहाँ पे वो जो बायर है वो जब अपने डिसीजन लेता है तो वो कुछ चंद एक गिनी चुनी चीज़ों की बुनियाद पर वो डिसीजन लेता है जो कि ट्रस्ट है, जिसमें जिसमें उसको पता है कि रिफंड पॉलिसी मुझे अच्छी मिलेगी, जिसमें उसको मिलेगी प्राइस कंपेटिटिव मिलेगी, जिसमें उसको ये पता है कि मैं जिससे भी बाय करने जा रहा हूँ, इवन अगर मैं किसी नए बंदे से भी बाय करने जा रहा हूँ तो मुझे ये एश्योरिटी है कि Amazon मुझे मेरे पैसों के बिहाफ पे मुझे वही चीज़ मिलेगी जो कि मुझे जिसके लिए मैं मैंने पैसे दिए होंगे। तो इस इस वजह से MarketPlace पे बायर आता है। अब बायर को अब यहाँ पे <clears throat> आपको ये भी अंदाज़ा होगा कि जब आप जब भी आपको शॉपिंग डिसीजन करते हैं, फॉर इंस्टेंस अगर आपका मोबाइल लेने का कोई इरादा हो तो फिर आप वेट नहीं कर पाएंगे। आप ये कहेंगे कि अगर मैंने कोई परचेज डिसीजन लिया, फ़र्ज़ करें आपने पैसे दिए हैं मोबाइल के लिए, तो आप चाहेंगे कि मैंने ये जो पैसे दिए हैं इसके बिहाफ पे मुझे फौरी तौर पे मोबाइल भी मिल जाए।
तो ये हमारी कह लें आप ह्यूमन साइकी है। हम लोग चाहते हैं कि जब हमने कोई चीज़ परचेज़ कर ली तो वो हमारी पोजीशन में भी आ जाए। इसीलिए जो एक बिगेस्ट होता है कंट्रीब्यूटर ऑनलाइन सेलिंग में सक्सेस को यकीनी बनाने के लिए वो शॉपिंग शिपिंग होता है कि जो बंदा भी आपसे बाय करेगा आप उसको आइटम पहुंचाएंगे कितनी देर पे। इसी चीज़ को Amazon एड्रेस करता है। अब Amazon जो उसके प्राइम बायर हैं उनको Amazon फ्री उनको फ्री शिपिंग देता है, सेम डे शिपिंग देता है, next day very next day shipping देता है। तो ये सारे लोगों को पता है कि हम आज बाय करेंगे तो या तो सेम डे ही प्रोडक्ट हमारे पास पहुंच जाएगी या मैक्सिमम कल तक पहुंच जाएगी। तो इस वजह से ये एक इकोसिस्टम बन गया MarketPlace, जिसमें बायर भी मौजूद हैं, जिसमें सेलर भी मौजूद हैं। सेलर के अपने फ़ायदे हैं, सेलर को पता है कि यार मुझे इतने ज़्यादा इतने अगर एक प्रोडक्ट मेरी, जैसे उस दिन हम लोगों ने देखा था जंग हीलियम में सर्च करके देखा था कि एक प्रोडक्ट के ऊपर आठ लाख मंथली सर्चेज हो रही हैं। तो हमने ये भी देखा था कि हमने जो बिग फोर कंपनीज की बात की थी जिसमें फेसबुक, गूगल और Amazon था, और उसमें हम लोगों ने कहा था कि गूगल पे तो आपके पास मल्टीपल सर्चेज हैं। गूगल पे कोई लोग लोकल बिजनेस को भी सर्च करते हैं, गूगल पे लोग आ, कोई इंफॉर्मेशन आर्टिकल वगैरह सर्च करते हैं, लोग गूगल पे लोग बाइंग के लिए भी आते हैं। तो गूगल पे जो लोग आ रहे हैं उनका जो इंटरेस्ट है वो एक उसमें डाइवर्स रेंज है। और इसी तरह फेसबुक पे, फेसबुक के पास लोगों का इंटरेस्ट है, लेकिन Amazon के पास बाइंग जो बाइंग डिसीजन है वो लोगों का Amazon के पास मौजूद है। Amazon को ये पता है कि लोग जो बाय करते हैं वो क्यों बाय करते हैं, और जो इसीलिए Amazon उसको मैनिपुलेट भी कर सकता है। तो आपको लोग अगर बाय भी कुछ करना चाह रहे हों तो वो कंपैरिजन के लिए भी, अगर वो मतलब Amazon पे जितनी सर्च परफॉर्म होगी वो सारी की सारी अराउंड बाइंग होगी। अगर कोई बंदा नहीं भी खरीदेगा तो चलें कंपैरिजन करने के लिए वो किसी आइटम को सर्च करेगा। तो इस वजह से फिर Amazon ये जो आपके MarketPlace हैं, ये एक एक ऐसा इकोसिस्टम है जिसमें सेलर भी अट्रैक्ट हो रहा है और बायर भी अट्रैक्ट हो रहा है। अब इसमें हम लोगों ने इसके बाद ये देखा था कि ये जो हमारा ये सारे का सारा इसमें हम लोग Amazon तक पहुंच गए थे और हम लोगों ने ये देख तय कर लिया था कि हमें Amazon पे काम करना चाहिए। तो तब हमने फिर ये समझने की कोशिश की थी कि Amazon पे जो यहाँ तक हम लोगों ने ये देख लिया कि MarketPlace तो हमारे लिए डिज़ाइन भी उसने इजी कर दिया MarketPlace में, उसने हमारे लिए जो है बायर भी लेके आ गया, ट्रस्ट एलिमेंट भी लेके आ गया MarketPlace. तो अब एक इसके बावजूद भी एक एक एडिशनल टेंशन जो कि बिजनेस में रह जाती है वो है Fulfilment की। तो Fulfilment में अगर आपके पास आपकी प्रोडक्ट अच्छी तादाद में बिक रही है तो आपको ये अंदाज़ा होगा कि फिर मल्टीपल बायर्स की इंक्वायरी को इंक्वायरीज को या मल्टीपल बायर्स की जो क्वेश्चंस हैं उनको आप कैसे एड्रेस कर सकते हैं, वो आपके लिए मुश्किल हो जाता है। तो फिर जब आप ये Fulfilment वाली टेंशन भी अगर आप चाहें तो Amazon में आपको दो ऑप्शन देता है।
जिनको फुलफिलमेंट के दो चैनल्स कहा जाता है, एक आपका एफ बी एम और दूसरा आपका F B A. F B M, F B तो आपका जो हो गया वो दोनों में सेम है, <clears throat> एफ हो गया फुलफिलमेंट, बी हो गया बाय। तो एम जो है वो मर्चेंट है और ए Amazon है। तो जब भी फुलफिलमेंट Amazon करेगा तो वो fba होगा और जब भी फुलफिलमेंट मर्चेंट करेगा तो वो एफ बी एम होगा। तो हम लोगों ने फिर उसके बाद Amazon को समझने के बाद हम लोगों ने ये भी देख लिया कि एक fba मॉडल हमारे पास अवेलेबल है और एक हमारे पास F B M business model available है। और ये भी हम लोगों ने इस नतीजे तक पहुंच गए थे कि Amazon पे सक्सेस के लिए ये निस्बतन बेहतर है कि हम लोग fba की तरफ जाएं। उसकी वजह भी हम लोगों ने, आप लोगों ने ही मुझे बताई थी कि उसकी वजह ये थी कि क्योंकि Amazon, क्योंकि हम लोगों ने इससे पहले जब eCommerce कर रहे थे तो वहाँ पे हमने ये देखा था कि बिजनेस की जो एसेंस है वो कस्टमर एक्सपीरियंस है। आप जिस बिजनेस के साथ भी या जिस ब्रांड के साथ भी आप अटैच्ड हैं वो आप कस्टमर एक्सपीरियंस की वजह से अटैच हैं। आपको वो बिजनेस एक एक तरह का एक्सपीरियंस देता है और आप जब जाते हैं आपको वैसा एक्सपीरियंस मिलता है। फॉर इंस्टेंस आप अगर मैकडोनल्ड्स की एग्जांपल लें तो आप अगर मैकडोनल्ड्स आप मुरीद के वाले से चाय पिए, कार्डिमम पियेंगे तो वहाँ भी वही टेस्ट होगा। अगर आप सियालकोट में पियेंगे तो वहाँ भी वही टेस्ट होगा, गुजरांवाले वाले से पियेंगे तो वो भी वहाँ पे भी सेम टेस्ट होगा। तो आप जो मैकडोनल्ड्स पे बार बार जाएंगे वो उस यूनिफॉर्म कस्टमर एक्सपीरियंस के लिए, यूनिक कस्टमर एक्सपीरियंस के लिए जाएंगे। तो क्योंकि जब Amazon पे हम लोग fba करेंगे तो जो फुलफिलमेंट वाला पार्ट होगा वो सारा का सारा Amazon हैंडल करेगा। तो फुलफिलमेंट जो होगी वो यूनी, यूनिक होगी, जो कि Amazon की सिग्नेचर फुलफिलमेंट होगी। <clears throat> बायर को पता होगा कि ये जब फुलफिलमेंट Amazon करेगा तो फिर ये एक मतलब जो भी उसके क्राइटेरिया है, हम बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते, मतलब जो भी उसका एक्सपीरियंस होगा वो उसको पता है कि हर fba ऑर्डर में वो वैसा ही होगा। <clears throat> तो इस वजह से आपको ये हम एज्यूम कर सकते हैं। अच्छा, ये कोई डॉक्यूमेंटेड नहीं है, डॉक्यूमेंटेड मैट्रिक नहीं है ये ये एक समझ लें कि बिजनेस कॉमन सेंस है, जहाँ पे आपको ये ये आप लोगों ने, हालांकि मैंने आपको कुछ भी नहीं बताया था, तो आपने वेरी फर्स्ट डे ही मुझे ये कह दिया था कि fba में ही ज़्यादा सक्सेस के चांसेस हैं, और ये इट डज मेक सेंस। ठीक है जी। ये करने के बाद हम लोगों ने Amazon पे देखने के लिए कि हमें क्यों काम करना चाहिए, उसके बाद हम लोगों ने Amazon का सेलर सेंट्रल भी देखा था। हमें हमने ये समझा था कि जो भी बिजनेस, जो भी हमारे पास eCommerce प्लेटफॉर्म होगा या कोई भी ऐसी वेबसाइट है जो कि इंटरैक्टिव वेबसाइट होती है, वो दो पार्ट्स में आती है। एक उसका फ्रंट एंड होता है, एक उसका बैक एंड होता है। तो जो फ्रंट एंड आप लोगों ने देखा तो वो आपका जब आप Amazon डॉट कॉम पे अभी भी आपके सामने जो खुला हुआ है ये आपका फ्रंट एंड है, और जब आप seller central dot Amazon dot com करेंगे तो वो आपका बैक एंड होगा। अब ये back end back end user specific हो सकता है। जब एक कस्टमर का अकाउंट होगा तो उसका बैक एंड और तरह से होगा, जब एक वेंडर का बैक होगा बैक एंड तो वो और तरह से होगा। तो you based on user level उनका जो बैक एंड है वो उसके हिसाब से फंक्शन करेगा। लेकिन हमारी अंडरस्टैंडिंग के लिए, हमें समझने के लिए ये ज़रूरत थी कि हमारे पास वेबसाइट दो फ्लेवर में, एक फ्रंट एंड में और एक बैक एंड में। Amazon जो हमें बैक एंड दे रहा है, जिसे हम लोग सेलर सेंट्रल कहते हैं, उसको हम लोगों ने देख लिया था कि उसमें हमारे पास एक ओवरव्यू कर लिया था कि हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस अवेलेबल हैं। Amazon की मैंने आपको कुछ अच्छा चीज़ें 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 भी बताई थी। मैंने आपको एसिन का बताया था। एसिन ये था कि जब भी आप जब भी आप Amazon पे कोई प्रोडक्ट ऐड करते हैं तो Amazon उसको एक आइडेंटिफायर देता है, एक आइडेंटिफायर असाइन करता है, जिसे वो लोग एसिन कहते हैं। ASIN stand for Amazon standard identification number. ये नंबर यूज़ किया जाता है Amazon के नेटवर्क के अंदर कम्युनिकेशन के लिए। आप फ़र्ज़ करें कि सारी दुनिया से प्रोडक्ट अवेलेबल है, Amazon के मल्टीपल Fulfulment सेंटर्स में प्रोडक्ट अवेलेबल हैं, तो अब वहाँ पे एम्प्लॉयज़ भी होंगे। तो अब एक ऑर्डर अगर किसी आपकी प्रोडक्ट का ऑर्डर आया है और वहाँ पे अगर एक हज़ार आर्टिकल पड़े हैं तो Amazon उनको कैसे असाइन करे, कैसे चेक करेगा कि आपकी प्रोडक्ट का ही ऑर्डर आया है और आप ही की प्रोडक्ट भेजनी है। तो वो एसिन से सर्च करेंगे। एसिन एसिन सर्च करके उन्होंने यकीनन कोई सॉफ्टवेयर बना के रखा होगा जो कि शेल्फ मैनेजमेंट या स्टोर मैनेजमेंट का उनका सॉफ्टवेयर होगा, और हर एसिन के आगे उनके पास ये डिटेल होती होगी कि इस एसिन, ये वाला एसिन फलाना शेल्फ में पड़ा हुआ है, और वो शेल्फ से उठा के उसको वो डिस्पैच करते होंगे, समथिंग लाइक that. ये मेरी इमेजिनेशन है, ये कोई क्लियर कट इन्फॉर्मेशन नहीं है। लेकिन एसिन का इस्तेमाल मैं आपको बता रहा हूँ कि जब आप एसिन यूज़ करते हैं तो वो आप उसको अपनी इंटरनल कम्युनिकेशन के लिए यूज़ करते हैं एसिन, और वो जो एसिन जब इंटरनल कम्युनिकेशन के लिए यूज़ किया जाएगा तो वो Amazon की इंटरनल कम्युनिकेशन के लिए यूज़ किया जाएगा। इसकी दूसरी एग्जांपल हम लोगों ने एक एसकेयू देखी थी जिसको हमने स्टॉक कीपिंग यूनिट कहा था। स्टॉक कीपिंग यूनिट हम लोगों ने एक स्टाइलो की एग्जांपल लेके हम लोगों ने समझा था कि जब स्टाइलो के सेल्समैन यहाँ पे आपके सामने आते हैं तो सेल्समैन एक दूसरे के साथ जब किसी आर्टिकल की बात कर रहे होते हैं तो उसको वो एक नंबर देते हैं, और जब उनको वो ऊपर एक स्टोर में उनके एक बंदा बैठा होता है जो जूते उनको देता है, रिस्पेक्टिव जूता उनको देता है, तो वो उसको एक नंबर बताते हैं और वो वो उनका आइडेंटिफायर है, उसको हम लोग एसकेयू कहते हैं। अब उनका आइडेंटिफायर Amazon आइडेंटिफाई नहीं करेगा क्योंकि Amazon अपने नेटवर्क के अंदर आइडेंटिफाई करेगा उसको। इसी तरह हमने ईबे का आइडेंटिफायर देखा था, तो ईबे ईबे Amazon का आइडेंटिफायर आइडेंटिटी को रिकग्नाइज नहीं करेगा और Amazon ईबे को रिकग्नाइज नहीं करेगा। लेकिन इन सब के ऊपर हम लोगों ने ग्लोबल ट्रेड आइडेंटिफिकेशन नंबर्स हम लोगों ने देखे थे, जिसे हम लोगों ने जी टी I N कहा था। ग्लोबल ट्रेड ट्रेड आइडेंटिफिकेशन में हम लोगों ने U P C, E A N और उसके बाद जे ए एन और I S B A N देखा था। और ये चीज़ मैंने आप लोगों को बताई थी कि I A I S B A N बुक्स के ऊपर यूज़ किया जाता है। वो बुक्स को आइडेंटिफाई करने के लिए अगर आपके पास कोई बुक हो जो कि इंटरनेशनल बाय की हो आपने, तो आप अगर उसको बैक पे जाएंगे तो एक बार कोड सा प्रिंट होगा, उसके नीचे एक कोड लिखा होगा, वो उसका I S B N number होगा जिससे वो प्रोडक्ट आइडेंटिफाई हो जाएगी। तो ये जो ग्लोबल आइडेंटिफिकेशन नंबर हैं, तो आप अगर यूपीसी यूज़ करें या ई ए एन यूज़ करें तो आप दोनों सूरतों में G T I N use कर रहे हैं। तो इस के बाद यहाँ पे आपको ये बताया था मैंने, ये एक बेस्ट सेलर रैंक होता है जिसे BSR कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि इस चीज़ को देखने के लिए कि किसी कैटेगरी में या किसी प्रोडक्ट को रैंक करना कितना आसान होगा और किसी प्रोडक्ट किसी कैटेगरी में किसी नीश में कंपटीशन कम है या ज़्यादा है। BSR से हम लोग ये देखते हैं कि हमें इस मार्केट में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए। BSR Amazon ऑरली बेसिस पे ये अपडेट होता है और ये सेल वेलोसिटी पे डिपेंड करता है। जितनी आपकी सेल वेलोसिटी होगी उतना आपका BSR पे इफेक्ट पड़ता जाएगा और जितना आपका लोएस्ट BSR होगा उतनी ही आपके पास टोटल सेल वॉल्यूम में से बिगेस्ट शेयर आपके पास BSR कम होने की सूरत में आपके पास होगा। तो BSR Amazon में हम लोगों ने देखा था, Asins हम लोगों ने देखा था, प्रोडक्ट डिटेल को हम लोगों ने समझा था और उसके बाद हम लोगों ने बाय बॉक्स को देखा था। और बाय बॉक्स को देख के यहाँ पे मैंने आपको ये एक चीज़ और बताई थी कि यहाँ पे अगर फ़र्ज़ करें मैं लिखता हूँ क्रशर फॉर गार्लिक, तो मुझे फिर आप पार्टिसिपेट करके बता दीजिएगा ये मैंने क्या लिखा है। जी, ये सर्च Term है एक्चुअली। जो बा, जो बायर जब भी कोई चीज़ सर्च करने के लिए जो वर्ड लिखेगा एग्जैक्टली वो सर्च Term है और आपके नीचे जो गार्लिक क्रशर आ रहा है ये आपका कीवर्ड है, ठीक है। तो कस्टमर कुछ भी लिख सकता है, वो आ, मतलब कस्टमर जब भी यूजुअली आएगा तो उसका सर्च का जो होता है ना, सर्च के दो पार्ट होते हैं, सर्च Term के दो पार्ट होते हैं, एक होता है उसका नाम और दूसरा होता है उसका यूजेज। जैसे आप देखिएगा यहाँ पे अभी आपके सामने मैंने लिखा क्रशर फॉर गार्लिक, तो आप आप ही मुझे सजेस्ट करें कि आप कोई प्रोडक्ट अगर ढूंढना चाह रहे हो Amazon पे, फर्ज करें आपको प्रोडक्ट ढूंढनी है किसी भी तरह की, तो आप उसके लिए क्या लिखेंगे? जरा मैं आपको बताता हूँ। जैसे अगर आप यहाँ पे मैं अगर मुझे हुडीज चाहिए होंगी ना, तो मैं क्या करूँगा, मैं सबसे पहले तो उसका जो प्रोडक्ट का नाम मुझे पता होगा वो लिख दूंगा, ठीक है जी, हुडीज आ गया। दूसरा हिस्सा यहाँ पे मैं उसका लिखूंगा उसका यूजेज, प्रोडक्ट नेम और उसका यूजेज, ठीक है। तो प्रोडक्ट की जो सर्च Term में यूजुअली जो लोग टाइप करेंगे वो उसका नेम जो भी उनको पता है, अगर तो उनको एग्जैक्ट नेम पता है तो वो एग्जैक्ट नेम लिख देंगे, अगर उनको एग्जैक्ट नेम नहीं पता तो जब वो आगे यूजेज लिखेंगे ना तो उससे उनको पता चल जाएगा। जैसे अगर मतलब अगर उसे ये पता नहीं है कि बाल स्ट्रेट करने के लिए कौन सी आइटम यूज करनी चाहिए, तो यहाँ पे वो लिख देगा कि like machine for hair straight, कुछ इस तरह करके कर देगा। तो सजेशन में अब उसके बाद यहाँ पे आ गया स्ट्रेट हेयर मशीन, ठीक है जी। तो इस तरह वो सर्च परफॉर्म करेगा आपकी। ओके, इसके बाद हम लोगों ने ये भी देख लिया था, आपने मुझे कहा था BSR रिपीट कर दूं। BSR मैं ये आपको बता रहा था कि BSR बेस्ट सेलर रैंक है, और बेस्ट सेलर रैंक से मुराद ये है कि Amazon यहाँ पे अभी आप प्रोडक्ट देखें तो ये वाली प्रोडक्ट को Amazon ने Amazon ने ये BSR असाइन किया हुआ है, ठीक है जी। तो ये किचन एंड डाइनिंग में इसका जो BSR है वो सिक्सटी सिक्स ट्वेंटी फाइव है। तो जितना लोएस्ट BSR होगा, इसका समझ लें मतलब कि आपके पास उतनी ही ज़्यादा ट्रैफिक होगी, उतनी ही ज़्यादा आपकी सेल होगी। ये एक दूसरे को ना अफेक्ट करते हैं, सेल BSR को इफेक्ट करती है, BSR सेल को इफेक्ट करता है। तो ये इसीलिए जब आपकी सेल वेलोसिटी इंक्रीज होती है तो आपका BSR पे भी इफेक्ट पड़ता है। आप यहाँ से जब देखें तो ये BSR आप यहाँ पे जब बेस्ट सेलर पे जाएंगे तो ये Amazon ने डिपार्टमेंट बना के रखे हुए हैं, तो हर डिपार्टमेंट में जो भी रैंक वाइज टॉप पर है वो आपको टॉप पर शो हो रहा है, और जो रैंक वाइज टॉप पर नहीं है वो टॉप पर नहीं शो हो रहा। तो ये जितना कम कम होगा आपका BSR, उतना ही आपका उतनी ही आपके पास sale velocity, increased sale velocity होगी आपके पास, ठीक है जी। ये BSR हो गया आपका। आपको मैंने लिस्टिंग टाइटल का बताया था, FBM हो गया था। उसके बाद हम लोगों ने ये, हम लोग ये देख रहे थे कि जो प्रोडक्ट हम लोग Amazon के ऊपर लेके आएंगे वो हम लोग कैसे लेके आएंगे। तो वो जो प्रोडक्ट हम लोग या हम लोगों का जो बिजनेस जो सेलिंग मेथड होगा, जाहिर है वो प्रोडक्ट प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंड करेगा ना। उसका एक पार्ट तो ये है कि आपने अकाउंट बना लिया, आपने अकाउंट बना लिया, आपने फर्ज करें कि वो प्रोडक्ट भी, वैसे तो प्रोडक्ट आपको असूली तौर पे पहले तय करनी चाहिए, लेकिन चले फर्ज हम लोग इसको अज्यूम करते हैं कि दो हिस्से बनाने के लिए हम लोग ये अज्यूम कर लेते हैं कि आपने अकाउंट बना लिया, आपने उसमें प्रोडक्ट ऐड कर दी, अब वो प्रोडक्ट आप कैसे उसको फुलफिल करेंगे। उसमें सबसे पहली जो मिसाल हम लोगों ने देखी थी वो थी Dropshipping की। Dropshipping की जो मिसाल थी उसको मैंने आपको ये एक्सप्लेन किया था कि Dropshipping में आप किसी के साथ एक एग्रीमेंट कर लेते हैं कि आप कहते हैं कि जी मेरे पास एक सेल्स का एक चैनल है, फ़र्ज़ करें कि मेरे पास अली बाबा अकाउंट है, आप मैन्युफैक्चरर हैं इस प्रोडक्ट के, मैं अली बाबा का अकाउंट खर्चा सारा मैं करता हूँ, अली बाबा का अकाउंट मैं लेता हूँ, उसको लिस्टिंग मैं करता हूँ, प्रोडक्ट आप जो है ना वो आप बना दीजिएगा या आप उसको शिप कर दीजिएगा, जितना प्रॉफिट होगा प्रोडक्ट का निकलेगा तो मैं आपको, हम लोग स्प्लिट कर लेंगे, या आप उसको स्प्लिट कर लेंगे, या आप उसे कहेंगे जी आप मुझे अपनी कॉस्ट बता दें कि ये जो आइटम आप बना रहे हैं ना, आप मुझे बताएं कि ये आइटम आप कितने की देंगे। वो आपको बता देगा जी ये आइटम आपको मैं इतने की दे दूंगा। फिर आप उससे पूछ लेंगे अच्छा मुझे वाइट लेबल कर दोगे, अगर मुझे, अगर मैंने शिप करवानी है अपने कस्टमर को तो क्या मेरा डब्बा लगा के या मेरा बॉक्स लगा के मेरी इनवॉइस लगा के भेज दोगे। इस तरह आप मुख्तलिफ तरह की टर्म्स एंड कंडीशन उससे तय करके आप उसके साथ एक एग्रीमेंट कर सकते हैं। और फिर आप क्या करेंगे, आप अपने सेल्स चैनल पे जाएंगे, वो आपका Amazon हो सकता है, ईबे हो सकता है, आपकी वेबसाइट हो सकती है, इंस्टाग्राम का प्रोफाइल हो सकता है, फेसबुक का ग्रुप हो सकता है, या फेसबुक का पेज हो सकता है, या एनी अदर मीन्स जहां पे ट्रैफिक अवेलेबल है। तो आप वो उस ट्रैफिक को यूटिलाइज करेंगे और उस ट्रैफिक को यूटिलाइज करते हुए सेल लेके आएंगे। जब वो सेल आएगी, जितनी आपके पास सेल आएगी, आप उसको कह देंगे भाई वो आपने जो मुझे फलाना आइटम आपके साथ डिस्कस हुई थी वो एक आइटम बना के ये एड्रेस है उस पर शिप कर दो। अब आपने ना तो उस आइटम को देखा, ना उसको पोजेस किया, ना इन्वेंट्री मैनेज की, ना आपने कुछ और उसको देखा, जस्ट आपने उसको रेफर कर दिया और आपने कमीशन स्प्लिट कर लिया। तो अब इसमें आपके पास दो तीन तरह की सिचुएशन है। दो तीन तरह की सिचुएशन ये है कि अब पेमेंट मेथड ये है कि अगर तो आप ऑनलाइन सेल कर रहे हैं और आप, आपका अपना एक eCommerce स्टोर है तो हो सकता है कि आप पहले पेमेंट ले लें और बाद में आप पेमेंट आप ले लें, फिर आप उसे कहें अच्छा जी ये आपकी पेमेंट जो आपने मुझे पैसे दिए थे ये लें आपके पैसे और ये बना के भेज दें। या आप उसे कहते हैं कि जी क्योंकि आपको अभी डाउट है कि वो पता नहीं बना के भेजेगा कि नहीं भेजेगा, आप उसे कहते हैं ये ले फिफ्टी परसेंट ले लें, बनाएं, बाकी बनाएंगे तो बाकी मैं आपको पेमेंट कर दूंगा। आप इस तरह बिजनेस चला सकते हैं। या दूसरा आप ये कर सकते हैं कि अगर फ़र्ज़ करें कि वो लोकल आपका सेलर है और वो पेमेंट कलेक्ट करता है कैश सीओडी के अगेंस्ट, कैश अगेंस्ट डिलीवरी के अगेंस्ट, तो फिर जब वो डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करेगा आपके लिए, सॉरी पेमेंट कलेक्ट करेगा आपके लिए, तो उस सूरत में वो आपको देगा पैसे कलेक्ट करके आपका कमीशन दे देगा। तो it depends on your circumstances. Drop shipping को अगर हम लोग कह लें बिल्कुल लेमैन Term में अगर डिफाइन करना चाहें तो उसको आप ये कह सकते हैं कि आप इन्वेंट्री को पोजेस नहीं करते, आप फिजिकली आइटम को पोजेस नहीं करते, स्टॉक नहीं करते, लेकिन उसको सेल करते हैं अपने सेलिंग चैनल से। Amazon पे ये एक ग्रे चैनल है, आपको पता है ग्रे मेथड है, आपको बताया था कि Amazon इसको डिसलाइक करता है। कल मैंने आपसे डिस्कस किया था कि मैं आपको एक एग्जांपल दिखा दूंगा इसकी Dropshipping की पाकिस्तान में, तो मैं आपको वो दिखा देता हूँ।
सॉरी, आपकी स्क्रीन पे ये एक साइट आ रही है, ये एक वेबसाइट है और ये कस्टम डेवलप्ड साइट है। इसमें इन्होंने क्या किया हुआ है कि यहाँ पे ये अकाउंट बन आपको बना देते हैं, आप उनसे कांटेक्ट करें और ये आपको अकाउंट बना देंगे। अब इन्होंने क्या किया है कि यहाँ पे इन्होंने प्रोडक्ट लिस्ट कर दी है। ये कह रहे हैं कि ये जो हैंड सैनिटाइज़र है रीमैक्स का hundred M L hand sanitizer hundred rupees ninety rupees का आपको मिलेगा। इसके लिए आपको मास्क जो है के नाइन के एन नाइन्टी फाइव ये इतने का मिलेगा। इस तरह से सारी की सारी प्रोडक्ट आपके सामने लिस्टेड है आपके सामने। <clears throat> अब आप क्या कहते हैं, आप क्या करते हैं, आप जाते हैं, आप कहते हैं अच्छा ये वाली प्रोडक्ट बेचता हूँ मैं ना, ये मिनी टीवी स्टिक जो है ना ये उठा बेच लेता हूँ। आप यहाँ से इसको हम लोग, मैं फिर स्क्रीन पॉज करता हूँ, कुछ पर्सनल इन्फॉर्मेशन में देखता हूँ, एक मिनट कंफर्म कर दीजिएगा। ये आपको एक पेज नज़र आ रहा होगा वॉच डॉग के नाम से स्क्रीन पे, ठीक है जी। तो ये अब ये एक पेज है, ठीक है। मैं यहाँ से क्या करता हूँ, मैं ये प्रोडक्ट उठाता हूँ, मैं इसको इसका इमेज कॉपी कर लेता हूँ, इसका इमेज कॉपी करके पेज में वापस जाता हूँ और पेज में वापस जाके यहाँ पे एक पोस्ट क्रिएट करता हूँ। इसको यहाँ पे इमेज पोस्ट कर दिया, यहाँ से डिस्क्रिप्शन उठाता हूँ। ये डिस्क्रिप्शन मैं मैं अरेंज नहीं कर रहा बहुत ज़्यादा, मैं बस वैसे इसको लिख रहा हूँ। यहाँ पे मैं ऊपर लिख देता हूँ बाय नाउ एट, वो मुझे कितने की दे रहा था जी, वो मुझे दे रहा था, ये आइटम मुझे दे रहा है, वो कौन सी आइटम थी, ये आई थिंक ये आइटम थी छः हज़ार सात सौ पचास की आइटम थी। मैं उसे कहता हूँ कि buy now, buy now at आठ हज़ार सात सौ पचास, ठीक है। अब मेरे पेज पे अगर ट्रैफिक होगी तो लोग इसको देखेंगे, मुझे कहेंगे आठ हज़ार सात सौ पचास में मुझे ये प्रोडक्ट बाय करनी है, वो मुझे अपना इन्फॉर्मेशन देंगे। या मैं अगर चाहूँ तो मैं क्या करूँगा, मैं जाऊँगा फेसबुक ऐड पे, इसके ऊपर ऐड चला दूंगा, ऐड चला के जितनी सेल आएगी वो मैं इससे सेल एक्यूमुलेट कर लूँगा। अब ये अगर ये अगर हो गया मेरा मेथड, तो अब उसके बाद मुझे ऑर्डर आ गया, तो यहाँ पे इन्होंने पूरा डैशबोर्ड बना के रखा हुआ है। यहाँ पे ये कहते हैं आप बुकिंग कर लें, ठीक है जी, बुकिंग करें और आप क्या करें, यहाँ पे कस्टमर भेजना है, उसका एड्रेस दें, उसका ईमेल वगैरह दें, बुकिंग नंबर दें, आइटम प्रोडक्ट का कोड डालें और ये डाल के यहाँ पे आप ऑर्डर प्लेस कर दें। अब ये क्या करेंगे, ये एक वाइट लेबल से एनवेलप उठाएंगे, वही प्रोडक्ट उठाएंगे, उसको डिस्पैच कर देंगे। इनका टीसीएस के साथ या लेपर्ड के साथ इनका सीओडी, कैश अगेंस्ट डॉक्यूमेंट या कैश अगेंस्ट डिलीवरी कह लें आप लोग, कैश अगेंस्ट डिलीवरी के साथ एग्रीमेंट है। वो जितना कलेक्शन आएगा, कलेक्शन लेंगे, उस कलेक्शन की बेस पे यहाँ पे इनका जो होगा कमीशन बनेगा वो यहाँ पे शो हो जाएगा कि जी इस डेट से लेके फॉर इंस्टेंस हम लोग ये एंड डेट है, इसको हम लोग ट्वेंटी ट्वेंटी से डाल डालते हैं और सर्च करके देखते हैं कोई रिकॉर्ड आता है हमारे पास। अगर तो यहाँ पे हमारे पास कोई रिकॉर्ड आ रहा है तो ये देखें फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन में ये एक प्रोडक्ट बेची थी जिस पे सेल प्राइस ये थी, एक्चुअल प्राइस ये थी, चार सौ का डिफरेंस था, सर्विस चार्जेस इतने पड़े, रिसीवेबल अमाउंट इतनी, और फिर मंथ एंड पे ये जो भी पेड डेट देखें आगे पेड डेट लिखी हुई है हर एक की पेड डेट। तो ये इन्होंने एक बड़ा इंटेलिजेंट सा एक मतलब समझ लें एक वेब एप्लीकेशन बना के या एक सॉफ्टवेयर बना के ये सारे का सारा सिस्टम जो है वो इन प्रैक्टिस करके रखा हुआ है। तो इस तरह से आप ये ये आपकी काइंड ऑफ एक Dropshipping की ऑटोमेटेड एक एग्जांपल है आपकी, जिसमें वो कह रहे हैं कि आप मेरी प्रोडक्ट बेचें अपने चैनल्स के थ्रू और जो बिकेगी प्रोडक्ट उस पर मैं आपको कुछ इंसेंटिवाइज कर दूंगा। अच्छा, अब दूसरा ये था कि यहाँ पे अब आप ए, ए, इसमें एक चीज़ हमारे पास फेसबुक शॉप, वो तो मैंने आपको बता दी। फेसबुक पे आप ये जैसे मैंने आपको इस पेज की एग्जांपल दी, आप इसी को शॉप समझ लें। तो उसके बाद मैं आपको आप एफिलिएट की बात करें तो Afiliate Marketing वैसे तो हमारे स्कोप में नहीं आती, लेकिन आप Afiliate Marketing भी कर सकते हैं। अर्निंग अगर मतलब अगर चलें आपको मैं ये बता दूं कि आप ऑनलाइन अर्निंग में कैसे क्या क्या करके अर्निंग कर सकते हैं, तो उसमें आपके पास एक मेथड Afiliate Marketing का भी है। अजान हो रही है तो दो मिनट वेट कर लेता हूँ मैं, अजान ख़त्म हो जाए फिर उसके बाद कंटिन्यू करता हूँ। तो जब मैं वाटर बॉटल यहाँ पे सर्च करूँ तो फॉर फॉर इंस्टेंस आप ये कंसिडर करें कि let's assume कि यहाँ पे ये वाली जो बॉटल है, या इसको देख लेते हैं, थोड़ी जेनेरिक सी है, ठीक है। अब ये बॉटल जो है ना, ये बॉटल आप देखें यहाँ पे आपको ना ऑफर्स मिल रही है न्यू एंड यूज फ्रॉम इतने, यहाँ पे आप देखिएगा, इसको मैं क्लिक करूंगा ना तो यहाँ पे ये बॉटल ये तो सेल कर रहा है, इसके साथ यहाँ पे ये भी सेल कर रहा है यूज्ड में, Amazon वेयर हाउस जो है ना वो वो भी इसको सेल कर रहा है। तो Amazon आपसे ये एक्सपेक्ट करता है, ये ये कहता है कि जब एक आइटम जो कि मेरी कैटलॉग में ऑलरेडी है, तो बजाय इसके कि आप उसको एक और ऐड करें, आप उसी को जो है ना, उसको जो यहाँ पे जो मी टू Term है वो लोकल Term है वैसे तो, आप उसको कह लें कि मतलब उसको आप चले समझने के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए मी टू ही कह लें। तो मी टू, उसमें जब आप मी टू कहते हैं तो इसका मतलब है कि मैं भी ये प्रोडक्ट सेल कर लेता हूँ, ठीक है। तो जब आप ये प्रैक्टिस रखते हैं तो यहाँ पे आप देखें कि जो सेलर हैं वो प्रोडक्ट के अंदर मुख्तलिफ सेलर शो हो रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जब मैंने बॉटल किया था, वाटर बॉटल सर्च किया था मैंने, तो तब मुझे different type of water bottle नजर आई थी। फर्ज करें कि मैं Amazon हर सेलर को अलाउ कर देता कि यही पिंक बॉटल अपनी प्रोडक्ट के तौर पे आप ऐड कर लें, तो क्या होता, जो Amazon का पहला पेज होता शायद उसमें सब की सब जो प्रोडक्ट होती वो यही होती, पिंक बॉटल वाली प्रोडक्ट एक होती, सेलर मुख्तलिफ होते। तो उन्होंने मतलब उस उन्होंने अपनी कैटलॉग जो मेंटेन की है वो प्रोडक्ट वाइज की है। एक प्रोडक्ट पे मल्टीपल सेलर हो सकते हैं, लेकिन एक ही प्रोडक्ट को multiple seller as a different product नहीं लिस्ट कर सकते, अनलेस के उसके ऊपर आपका अपना ब्रांड हो, आपकी अपनी पर्सनलाइज्ड पैकिंग हो, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखें तो इस प्रोडक्ट को जब मैं ओपन करूंगा दोबारा आपके लिए, तो यहाँ पे आप देखिएगा कि या इसको थोड़ा सा जूम करूं तो यहाँ पे आपको ये वैलर गो एक इसका ब्रांड नेम नजर आ रहा है। तो फर्ज करें कि यही बॉटल मैं बना लेता हूँ, लेकिन वहां पे अपना लोगो लगा लेता हूँ, तो then मैं इसको as a new product add कर सकता हूँ, ठीक है। अदरवाइज अगर ये वेलर गो की ही इसी कलर की मैं प्रोडक्ट सेल कर रहा हूँ तो फिर टेक्निकली मुझे या Amazon के डेफिनेशन में मुझे इस पे इसको इसके Asins को सर्च करना चाहिए और कहना चाहिए कि जी मैं भी इसको सेल कर रहा हूँ। This is called me too selling, ठीक है। जब हमारे पास Sourcing में <clears throat> Dropshipping तक आप लोगों को मैंने ओवरव्यू दे दिया, सारा कर लिया हम लोगों ने। यहाँ पे अब हमारे पास Sourcing के कह लें, या इसको Sourcing प्रोडक्ट Sourcing ना कहें, आप ये समझ लें कि आप प्रोडक्ट कैसे अरेंज करते हैं या प्रोडक्ट कहाँ कहाँ से आ सकती है आपके पास जो आप Amazon पे सेल करेंगे। एक आपके आगे Dropshipping आपको एग्जांपल दे दी मैंने। Dropshipping के बाद ओके, अब Arbitrage यहाँ पे आप अगर देखें तो arbitrage is the purchase and sale of an asset in order to profit from a different difference in the assets price between markets. It is a trade that profits by exploiting the price difference of the identical or similar financial instrument in different markets or in different forms. तो Arbitrage बेसिकली तब है जब आप एक प्रोडक्ट किसी एक मार्केट से उठा के किसी दूसरी मार्केट में बेचते हैं उसको प्रोडक्ट के एक इंसेंटिव लेने के लिए कि आप एक मार्केट से प्रोडक्ट उठाएंगे लो और उसी प्रोडक्ट को फिर आप सेल करेंगे किसी दूसरी मार्केट में, तो वो आपका Arbitrage कहलाएगा। जब ये रिटेल Arbitrage इसको कहेंगे हम लोग, तो रिटेल Arbitrage का मतलब ये है कि आपके जो रिटेलर आपके सराउंडिंग में जो फिजिकली रिटेलर आपके पास मौजूद होंगे, आप उनसे जब आइटम अरेंज करेंगे, कोई डील्स उठाएंगे या कोई आइटम्स आप ऐसी उठा लेंगे शॉर्ट नोटिस जो कि टेम्परेरी उनके ऊपर ऑफ लगा हुआ है, या अगर यहाँ पे तो नहीं लगती लेकिन बाहर यार्ड सेल लगती हैं आपकी, तो यार्ड सेल से कोई आइटम आप उठा लेते हैं और फिर उस आइटम को आप बेचना चाहते हैं ऑनलाइन Amazon के ऊपर, तो वो आप रिटेल Arbitrage कर रहे हैं। ठीक है, अगर अब यही जो रिटेल Arbitrage आप फिजिकल स्टोर के थ्रू कर रहे थे, तो जब यही आप एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे ऑनलाइन, किसी ऑनलाइन ऑनलाइन कोई डील्स उठाएंगे या ऑनलाइन कोई डिस्काउंटेड ऑफर्स उठा के आप जब उनको फिर उस आइटम को जब आप सेल करके उससे बेनिफिट लेना चाहेंगे, दो दो मार्केट के दरमियान जो बेनिफिट होगा प्रोडक्ट का, उससे आप बेनिफिट मतलब उससे आप अर्निंग करना चाहेंगे, तो वो आपका ऑनलाइन Arbitrage बन जाएगा। Wholesale आपका ये है कि आप जो बाय डेफिनेशन भी है, शायद बहुत से लोगों को यहाँ पे अंडरस्टैंडिंग भी हो, तो हमारे यहाँ पे जो अंडरस्टैंडिंग Wholesale की ये है कि आप एक आइटम बल्क में बनवाते हैं, लेकिन यहाँ पे Wholesale से मुराद ये नहीं है कि आप एक बल्क में आइटम बनवाते हैं। यहाँ पे Wholesale से मुराद ये है कि किसी मैन्युफैक्चरर ने कोई लॉट बनाई जो कि उसने बल्क में बनाई थी और अब उस लॉट को वो डिस्काउंटेड प्राइस पे सेल कर रहा है बल्क में, तो आप वो जो बल्क लॉट उठाएंगे तो वो आपका Wholesale कहलाएगा। ठीक है जी, ये आपके three to four ways of arranging product, bringing product in Amazon है।